A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के एट सिक्स और YT Education के इस प्लेटफॉर्म पे। सुबह के आठ बज चुके हैं और हंड्रेड क्वेश्चन का सेट हम लेकर आए हैं आपके परीक्षा 67 अपकमिंग BPSC का जो रिक्रूटमेंट आने वाला है और CDPO रिक्रूटमेंट जो कि अभी आपका चल रहा है। इसके एग्जामिनेशन दोस्तों लगभग सितंबर में होने की संभावनाएं हैं, अगर नहीं भी होती है तो अक्टूबर में फाइनली इसका परीक्षा ले लिया जाएगा। और आपको 67 bpsc भी नवंबर या अक्टूबर के महीने में इसकी परीक्षा होती है। तो आपके पास समय बहुत कम है, लगातार प्रैक्टिस सेट मैं आपको पहुंचाता रहूंगा। आप अपनी पढ़ाई करते रहिए, जारी रखिए। कौन-कौन से बुक आपको लगेंगे पढ़ने में वो सब कुछ अपडेट करेंगे। बीच-बीच में आपको कौन-कौन से बुक आने वाले हैं, कौन-कौन से नए बुक आपको लेनी चाहिए, कौन से बुक से आपको बिल्कुल बेसिकली यहाँ पे तैयारी करनी चाहिए, उन सब के बारे में अपडेट आपको देंगे। दोस्तों आपको एक आखिरी मौका दिया जा रहा है बिहार सरकार के द्वारा, तो ये आखिरी मौके को आखिरी प्रयास बनाइए और इस बार सफलता हासिल कीजिए। लेकर चलेंगे उन सभी हंड्रेड प्रश्नों पे, लेकिन उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जो लोग नए हैं, इस रेड कलर के बटन को दबा के, और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि हर नोटिफिकेशन जो भी वीडियो आपको दिया जा रहा है उसका आप तक पहुंचता रहे। वैसे सुबह आठ बजे मैंने टाइमिंग बता दिया है, नोटिफिकेशन जाए नहीं जाए आपको आ जाना है। और शाम को आठ बजे बिहार दरोगा के लिए ये मॉक टेस्ट आपको दिया जा रहा है, तो इस मॉक टेस्ट को भी लगाना ज़रूरी है। जो छात्र बिहार दरोगा की तैयारी कर रहे हैं वो भी इस मॉक टेस्ट को यहाँ पे हमारे साथ लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन उनके लिए इंपॉर्टेंट ही होते हैं। तो पहला क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, आंसर करने का प्रयास करेंगे। पहला क्वेश्चन कहता है कि भारत में जलोढ़ मृदा से संबंधित सही तथ्य या तथ्यों पर चिन्हित करें। बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे। तो पहला क्वेश्चन है आपके पास कि भारत में जलोढ़ मृदा यानी कि मिट्टी से संबंधित सही तथ्यों को चिन्हित करना है। तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे चार ऑप्शन है आपके पास और इसके कुछ नीचे कूट दिए गए हैं। तो देखिए अगर हम देखें यहाँ पर दोस्तों कि विकल्पों के अनुसार इनमें सभी तथ्य जो हैं वो सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर ई हमारा सही हो जाएगा। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, जलोढ़ मिट्टी भारत के प्रमुख मिट्टी है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहते हैं, नवीन जन, नवीन जलोढ़ मिट्टी को खादर कहते हैं, काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी कहते हैं, काली मिट्टी को कपासी मिट्टी कहते हैं, काली मिट्टी को चार नोज मिट्टी भी कहते हैं, याद रखिएगा। और मिट्टी का अध्ययन हम लोग पेडोलॉजी में करते हैं, ये ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों दो की तरफ। भौगोलिक विस्तार के आधार पर भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा भारत भू क्षेत्र के मृदा को कुल कितने भागों में विभक्त करता है या किया गया है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों कुल आठ। जी हाँ दोस्तों, आंसर कर लेंगे कुल आठ भागों में इसको विस्तारित किया गया है। सन उन्नीस सौ छप्पन की बात कीजिएगा, जी हाँ, ईस्वी में भारतीय कृषि अनुसंधान I C A R, I C A R जो है दोस्तों, इसको भारत भू क्षेत्र के मृदा को कुल आठ भागों में विभक्त भी किया गया है। तो आंसर डी कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों तीन पे। आंसर करिएगा, सूची एक और सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा सही उत्तर सूचियों में नीचे दिए गए कूट को चुनिए।
उष्णकटिबंधीय वन को हम लोग साइलेंट वैली से संबंधित करेंगे, इसलिए यहाँ पे आपको आंसर डी के साथ मैच करना होगा, चार के साथ। शंकु वृक्ष वृक्ष को हम लोग, शंकु वृक्ष वन को हम लोग मैच करेंगे हिमाचल प्रदेश के वनों के साथ, और मैंग्रोव वनस्पति को हम लोग मैच करेंगे सुंदर वन के साथ, और यहाँ पे झाड़ियों का वन हम लोग राजस्थान में पाते हैं। तो ये इस तरह से आपका सुमेलित होगा। यहाँ पे आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों, जी हाँ आंसर कर लीजिएगा चार दो एक तीन, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आपका, वो आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों चार की तरफ। दोस्तों सलमा बांध निम्नलिखित में से किस का पूर्व नाम था? आंसर करेंगे मित्रों, सलमा बांध में निम्न में से किसका पूर्व नाम था? तो आंसर कर लेंगे दोस्तों, जी हाँ, भारत अफगान जो मैत्री बांध है उसका पूर्व नाम क्या था? तो सलमा बांध। आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों, ई, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, भारत और अफगान के बीच का ये मैत्री बांध था जिसका नाम था सलमा बांध, और यह बांध अफगानिस्तान के हेरात प्रांत में, ठीक है, क्या हेरात प्रांत में चिश्त ए शरीफ में और हरिरुद्ध में नदी के ऊपर ये बंधा हुआ है। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों पाँच की तरफ, आंसर करेंगे। दुर्लभ धातु वेनेडियम किस भारतीय राज्य में पाया जाता है? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे डी, अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छः पे। चलिए सुमेलित कीजिए ग्रह को और उसके उपग्रह के साथ। तो बृहस्पति का उपग्रह कौन सा है? तो इसका नाम है यूरोपा। ठीक है, शनि का एक उपग्रह है जिसका नाम है टाइटन, और अरुण का एक जो है उपग्रह यहाँ पर ये है टाइटेनियम, और वरुण का एक उपग्रह है जिसका नाम है ट्रिट्रॉन। ठीक है, तो ये आपके सुमेलित हैं यहाँ पर सही। जी हाँ दोस्तों, नोट कर लीजिएगा। और इसमें अगर एक क्वेश्चन हमेशा पूछता है कि शुक्र ग्रह का उपग्रह कोई नहीं है और बुध ग्रह का भी कोई उपग्रह नहीं होता है। ठीक है, पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा। तो आंसर यहाँ पे क्या कर लीजिएगा, चार तीन एक दो is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन पे। चलिए जलप्रपात और नदी, ये भी आपका स्ट्रेटेजी का पार्ट है, आंसर कीजिए, मिलान कीजिएगा इसको। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फाइव पे आंसर करेंगे। दुर्लभ धातु वेनेडियम किस भारतीय राज्य में पाया जाता है? तो अगर आपका आंसर यहाँ पे आ रहा है दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, हर सवाल का जवाब जरूरी भी है। जी हाँ, आंसर कर लीजिएगा, it's a D, Arunachal Pradesh is the right answer. सवाल नंबर छः पे चलते हैं, सुमिलित कीजिएगा। ये क्वेश्चन है कि आ, कौन से ग्रह जो है सुमिलित करना यहाँ पे, तो बृहस्पति जो है यूरोपा, शनि जो है दोस्तों आपका टाइटन, और अरुण जो है आपका दोस्तों यहाँ पे टाइटेनियम, याद रखिएगा, और वरुण जो है आपका ट्रिटॉन। तो ये सभी के सभी जो हैं आपके यहाँ पे मैच सही होंगे। तो आंसर क्या कर लीजिएगा, चार तीन एक दो is the correct answer. ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, ये आंसर कर लीजिएगा। सवाल नंबर सात पे चलते हैं। यहाँ पे देखिए जलप्रपात और नदी से संबंधित है। अब देखिए यहाँ पे सुमेलित करते समय ना इस तथ्य को देखिएगा कि यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर रहता है, तो इस स्टैटिक जीके को कंप्लीटली पढ़ जाइएगा। इसका मैंने एक वीडियो भी बना के आपको ऑलरेडी दिया हुआ है यूट्यूब पे ही, तो उसको देखिएगा जरूर। तो दूध सागर जो है ना दोस्तों, इसकी अगर हम बात करें तो मांडवी नदी है, यहाँ से संबंधित है, ठीक है। और ये किस राज्य में है? तो ये मांडवी नदी दोस्तों गोवा में है। कहाँ पे भाई? गोवा में है। डुडुमा, डुडुमा जो है ये मक्षकुंड, मक्षकुंड से संबंधित है, उड़ीसा में है ये, ठीक है। गोकाक, गोकाक जो है दोस्तों ये घाट प्रभा है, ठीक है, घाट प्रभा है और ये कर्नाटका में है, ठीक है। कहाँ पर है? कर्नाटका में है दोस्तों। जोग, जोग जो है वो सरस्वती है, है ना, शरावती कहते हैं इसको, और इसको कर्नाटका में है, ये भी है। तो ये आपका मैच हो जाएगा यहाँ से इस तरह से। तो आंसर क्या कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, चार दो एक तीन is the right answer, ये यहाँ भी आपका उत्तर होगा। आइए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे। अब देखिए सबका डिस्क्रिप्शन यहाँ पे बहुत लंबा वीडियो होगा और वो डिस्क्रिप्शन वाले जो वीडियो है ना वो मैं आपको ज़रूर बना के दूंगा आगे, है ना, और जब आपके एग्जामिनेशन डेट वगैरह आएंगे तो। क्वेश्चन नंबर आठ है कि अरावली पर्वत से संबंधित सही तथ्यों का पहचान करें। तो जो विकल्प दिए गए हैं उनमें आपको सही तथ्य बताने हैं, जल्दी से आंसर करेंगे। अरावली पर्वत की लंबाई कितनी है? 1600 किलोमीटर की है, ठीक है। और अरावली की ऊंचाई जो है चोटी माउंट आबू है और पर्वत जो है गुरु शिखर है, 1722 मीटर का है वो, तो ये भी ध्यान रखिएगा। लेकिन यहाँ पे आपको तथ्य जो लिखे गए हैं इनमें से अगर आप उत्तर करने जाएंगे दोस्तों, ठीक है, जो इसमें से जो संबंधित सही तथ्य हैं वो कौन-कौन से हैं, बिल्कुल ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। यह प्राचीनतम अविष्ट पर्वत का उदाहरण है, करेक्ट बात है यहाँ पर। और दोस्तों अरावली भारत की प्राचीनतम पर्वत का उदाहरण भी है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। राजस्थान के क्षेत्रों में है, एक से ज़्यादा उत्तर हो गया इधर, आंसर ई कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन पे। जल औषधि दिवस का थीम क्या रहा? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा, सेवा भी रोजगार भी, आंसर बी हो जाएगा, is the right answer. Note कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पे जो भी छात्र आंसर कर रहे हैं सोच समझ के आंसर करिएगा, हर सवाल का जवाब देना होगा यहाँ पे। सवाल नंबर दस पे चलते हैं दोस्तों, स्टारशिप एस एन टेन रॉकेट जो है किसके द्वारा विकसित किया गया है? एग्जैक्टली आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a D space X के द्वारा किया गया है। D is the correct answer, note कर लीजिएगा दोस्तों। सवाल नंबर ग्यारह, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2021 का थीम क्या हुआ है? देखिए दिवस भी पूछता है और थीम भी पूछता है, तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a C, womens in the leadership achieving an equal future in the COVID nineteen world. ठीक है, वर्ल्ड है, ठीक है, वर्ल्ड है ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा, है ना। आपको एक चीज़ क्लियर कर दें कि ये जो आपका थीम है ये 2021 का अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का 8 मार्च डेट याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 12 पे। दोस्तों यहाँ पे है कि सम इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज क्या है? सम इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है दोस्तों एफ आयन और ओ टू आयन, ठीक है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। सम इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज मतलब तत्व का परमाणु या मूलक या आयन जिसमें कि इलेक्ट्रॉनों की समान संख्या हो तो यहाँ पर उसको हम लोग इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं, जैसे कि एफ माइनस ओ माइनस, ठीक है। तो 10 इलेक्ट्रॉन होते हैं एक माइनस में, ठीक है। समस्थानिक और समभारिक दोनों अलग अलग चीज़ होती हैं, ठीक है। समस्थानिक में परमाणु संख्या समान होता है, परमाणु भार भिन्न होता है, भौतिक गुण समान होता है, सॉरी भिन्न होता है और रासायनिक गुण समान होता है, ठीक है। समस्थानिक का ये गुण है। अच्छा, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 13 पे। पेट्रोलियम भंडारे के रूप में विश्व में प्रथम स्थान पर कौन देश है? तो बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा Venezuela, A is the correct answer. दूसरे पे कौन है? तो सऊदी अरब है। तीसरे पे कौन है भाई? तो कनाडा है। ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और शीर्ष पेट्रोलियम उत्पादक देशों में, पेट्रोलियम उत्पादक देशों की अगर बात करें, ये तो भंडारण की बात होगी, उत्पादक की बात करें तो ये ध्यान रखिएगा यूएसए है फर्स्ट पे। देखिए दोनों ही क्वेश्चन घुमा के पूछ सकता है। यूएसए है फर्स्ट पे, सऊदी अरब है दो पे, है ना, उत्पादकता में। लेकिन भंडारण के रूप में भी सऊदी अरब दो पे है और वेनेजुएला एक पे है। सवाल नंबर चौदह, अक्षय पात्र नामक सभी महिलाओं को कला प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a B, New Delhi में। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों पंद्रह पे, जम्मू कश्मीर की गुच्छी क्या है जिसे कि जनवरी 2021 में जीआई टैग दिया गया है? ज्योग्राफिकल इंडक्शन कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। एग्जैक्टली आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पर, B is the right answer, mushroom है वो एक तरह का गुच्छी। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सोलह पे, कैपिटल हिल कहाँ स्थित है जिस पर कि जनवरी 2021 में हमला हुआ है? Washington DC is the correct answer, note कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सत्रह पे, भारत में सबसे लंबी नहर कौन सी है? भारत की सबसे लंबी नहर है दोस्तों इंदिरा गांधी नहर। C is the correct answer, note कर लीजिएगा। 650 मीटर सॉरी किलोमीटर की लंबाई है इसकी। इंदिरा गांधी नहर जो कि उत्तर पश्चिम राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में सिंचाई के लिए इसको बनाया गया है। इसका बाद दोस्तों अगर हम बात करें, इसके बाद अगर बात करें इंदिरा गांधी नहर जो है सतलज नदी और ब्यास नदी से संबंधित है। उसके बाद अगर हम बात करें सोन नहर का, तो सोन नहर का निर्माण अठारह सौ चौहत्तर में फिर बाद में किया गया, ठीक है। सोन नहर भी काफ़ी लंबा नहर है, ध्यान रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं अठारह पे दोस्तों, आंसर करेंगे। चलिए ये चार कथन दिए गए हैं यहाँ पे, इन कथनों में बचाना बताना है आपको, इसके विचार व्यक्त करना है आपको।
तो वोल्ट और कुलाम का गुणनफल जूल होता है, ये आपको पता है, ठीक है, ये उसके तुल्य हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे जो है आंसर क्या क्या होना चाहिए आपका, तो एक तो भाई सही है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे वोल्ट और एम्पियर का गुणनफल जूल पर सेकेंड होता है, ये भी कथन सत्य है भाई। और वोल्ट और वाट का गुणनफल अश्व शक्ति होता है, ये कहाँ से हो जाता है, ये गलत हो जाएगा ना फिर तो। और वाट घंटा को इलेक्ट्रॉन वोल्ट के रूप में मापा जाता है, ये कथन बिल्कुल सत्य है भाई। तो एक, दो और चार जो है आपका कथन सत्य है, तो बिल्कुल B is the right answer, note कर लीजिएगा यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 19 पे, the Economist Intelligence Unit E I U के रिपोर्ट के अनुसार 2020 में दुनिया के सबसे महंगे शहर में शीर्ष स्थान पे कौन रहा? तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा दोस्तों, आंसर ए कर लीजिएगा, हांगकांग रहा। A is the correct answer. सबसे महंगे शहरों की लिस्ट में ये दोस्तों ए हांगकांग रहा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 20 पे, ब्रेकिंग थ्रू अ मेमोयर के लेखक कौन है? ब्रेकिंग थ्रू अ मेमोयर के लेखक कौन है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, it's a A is the right answer, Ishwar जज आहुली आहलूवालिया, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 दोस्तों, बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब किया गया? क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आंसर ए कर लीजिएगा, सन 1931 में किया गया, गंगा शरण सिन्हा के द्वारा। राम वृक्ष बेनीपुरी और रामानंद मिश्र जो हैं ये आदि जो है यहाँ पर बिहार सोशलिस्ट पार्टी के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, यह संगठन है जिसको स्थापित किया गया सन 1934 में दोस्तों, पटना में, याद रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 22 पे, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान बिहार के किस जेल में कैदियों ने विदेशी वस्त्र पहनने से इनकार कर दिया था और अपने विरोध के पक्ष में नंगी हड़ताल कर दी थी? तो बिल्कुल सविनय अवज्ञा आंदोलन दोस्तों संबंधित था दोस्तों छपरा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको स्टार मार्क जरूर लगा लीजिएगा, क्योंकि आपको बता दें कि छपरा जो क्षेत्र है वो सारण डिस्ट्रिक्ट से जुड़ा हुआ है और सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान बिहार में स्वदेशी प्रचार और विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार किया गया, जो कि छपरा के जेल में भरे कैदी जो हैं वो अपने विरोध में यहाँ पर इसके विरोध में नंगे होकर यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे थे। सवाल नंबर 23, सतोपथ हिमानी से निकलने वाली अलकनंदा नदी सहायक नदियों में से संबंधित तथ्यों के आधार पर यह बताया गया है कि इनमें से कौन अलकनंदा में दाईं ओर से आकर मिलती है। तो दाईं ओर से आकर मिलती है दोस्तों, it's a C, Mandakini. C is the correct answer, ठीक है। आप लोग जो है आ, कभी नदियों का प्रवाह पढ़िएगा तो उसमें कुछ एक रेखीय कुछ ऐसी नदियां हैं जिसमें कि भगीरथी आकर और आपको मंदाकिनी आकर गंगा में मिली है दोस्तों, ठीक है, जो कि गंगोत्री भी मिली है यहाँ पर, केदारनाथ से निकली हुई मंदाकिनी भी मिली है और धौली गंगा भी मिली है आकर यहाँ से। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम बात करें तो नंदाकिनी भी और पिंडारी भी आकर यहाँ से मिली है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 24 पे। गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है, इसकी द्रोणी निम्नलिखित में से किस राज्य या राज्यों में है? आंसर ई कर लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे क्या कर लेंगे, गोदावरी नदी महाराष्ट्र के नासिक जिले के त्र्यंबकम नामक स्थान से आई है। तो भाई त्र्यंबकम का तो यहाँ पे नाम ही नहीं है, लेकिन महाराष्ट्र नाम दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, गोदावरी नदी जो है महाराष्ट्र के नासिक से जिले से है, त्र्यंबकम से, और यह एक प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। गोदावरी जो है दोस्तों महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा से आती है। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा से भी है। तो उड़ीसा वाला यहाँ पे है भाई, लेकिन उड़ीसा के साथ तेलंगाना जोड़ा गया है, ठीक है। तो तेलंगाना नहीं जाती है लेकिन उड़ीसा जाती है, ठीक है। अच्छा, उड़ीसा के बाद तेलंगाना में भी जाती है भाई, ठीक है, और आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में भी जाती है। तो यहाँ से सब कुछ में ये मैच कर गया। गोदावरी जो है दक्षिण गंगा कही जाती है और इसकी लंबाई कितनी है दोस्तों, तो आप लोग बताएंगे 1465 किलोमीटर का है, ठीक है। दक्षिणी गंगा के नाम से जाना जाता है ये, फिर जाकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। आंसर हमारा क्या कर लेंगे, ई कर लीजिएगा। सवाल नंबर 25, बिहार में दक्षिण पश्चिम मानसून की संभावित तिथि इनमें से कौन सी सही है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a B, 11 जुलाई जो है वो सही तिथि मानी जाती है बिहार में मानसून के लिए। सवाल नंबर 26, लौह इस्पात और इंजीनियरिंग उद्योग के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका ने निम्न में से कौन सा नगर प्रमुख समझाया था? यहाँ प्रमुख है उसका नगर, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। आंसर कर लीजिएगा ई दोस्तों, ठीक है, ई कर लीजिएगा यहाँ पर। ई क्यों कर लीजिएगा, तो जो भी विकल्प दिए गए हैं उनमें से अमेरिका का शहर दोस्तों लौह इस्पात में और इंजीनियरिंग उद्योग में प्रमुख केंद्र रहा है, जैसे कि पीटर्सबर्ग को जंग का कटोरा कहा गया है, ठीक है, इसको कहा गया है जंग का कटोरा। लौह इस्पात का सबसे बड़ा देश चाइना है दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, विकल्प में दिए गए सभी शहर जो हैं ये यूएसए के हैं और लौह इस्पात इंजीनियरिंग के प्रमुख हैं। तो ये भी डिट्रॉइट भी और सैन फ्रांसिस्को भी और डालस भी, चारों के चारों हैं। तो आंसर ध्यान रखिएगा, आंसर ई हो जाएगा, एक से ज़्यादा। सवाल नंबर चलते हैं 27 पे, आंसर करेंगे दोस्तों। आरण्य देवी मंदिर बिहार के किस शहर में है? डी कर लीजिएगा। आरण्य देवी जो है आरा जिला में है दोस्तों, आरा जो है क्षेत्र हमारा, ये उस क्षेत्र से है, मंदिर यहाँ पर विराजमान है और ये बहुत ही पुराना मंदिर है। अरण्य का अर्थ होता है जंगल, जंगल की देवी। सवाल नंबर चलते हैं 28, बिहार में संबंधित निम्न में से कौन सी तथ्य नहीं है, सही नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा मित्रों, बिहार में साक्षरता जो का साक्षर, भारत का साक्षरता दर से बेहतर है, यह कथन गलत कह दिया गया है। तो ठीक है, यहाँ पे कथन यही गलत है हमारा, डी हमारा उत्तर हो जाएगा जो कि गलत है, यहाँ पे नहीं बोला गया है ना। सवाल नंबर चलते हैं 29 पे, दोस्तों मावेरिक मेशिया किस नेता या नेत्री की राजनीतिक जीवनी है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों यहाँ पर A is the correct answer, N T Rama Rao. N T Rama Rao बहुत पहले बता चुका हूँ ये क्वेश्चन आप लोगों को। सवाल नंबर तीस, वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? आंसर ए कर लीजिएगा, पोर्ट ब्लेयर में है। पोर्ट ब्लेयर दोस्तों याद रखिएगा, है ना। बाबा साहेब अंबेडकर कहाँ पर है? नागपुर में है। सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अहमदाबाद में है और जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पटना में है। वीर सावरकर कहाँ पर है? पोर्ट ब्लेयर में है। इस सब का नाम बता दिए हैं, गलती से भी भूलिएगा नहीं, इसको लिख लीजिए एक सादा कॉपी पे और इसको पढ़िएगा, एक क्वेश्चन यहाँ से अवश्य रहेगा। सवाल नंबर इकतीस, भारत में कितने राज्यों की सीमा बांग्लादेश से लगती है? तो आंसर सी कर लीजिएगा, इज़ द राइट आंसर. ठीक है, पांच राज्यों से मिलती है। ये ध्यान रखिए, पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम से मिलती है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों बत्तीस पे, पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? Mahendragiri, A is the right answer. दोस्तों ये उड़ीसा में स्थित है, ये ध्यान रखिएगा। ये कलसुबाई महाराष्ट्र की सबसे ऊंची चोटी है, याद रखेंगे दोस्तों। सवाल नंबर चलते हैं तैंतीस पे, वेलिंगटन द्वीप निम्न में से किस दक्षिण भारतीय शहर का भाग है? वेलिंगटन द्वीप दोस्तों याद रखिएगा कोचिन शहर का ये भाग है। आंसर सी कर लीजिएगा, is the right answer. Cochin Bharat का सबसे फैला हुआ प्रांगणवान वाला बंदरगाह भी है। पुर्तगाली ने भारत में सर्वप्रथम 1502 में कोचिन में कारखाना भी स्थापित किया था। सवाल नंबर चलते हैं चौंतीस पे, किसी राज्य में विधान परिषद के सृजन या उत्पादन से संबंधित संसद की शक्ति का उल्लेख निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में किया गया है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, इट्स अ बी, अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे के सारे आ सकते एग्जाम में, ध्यान रखिएगा दोस्तों। संसद विधि द्वारा जहां भी विधान परिषद है उसका उत्थान जो है यहाँ पर जिस राज्य में नहीं है वहाँ का सृजन कर सकती है। ठीक है, चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों पैंतीस पे, किस संविधान संशोधन के द्वारा लोकसभा की सदस्य संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दिया गया? तो ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये इकतीसवां था, थर्टी फर्स्ट, इकतीसवां दो बार लिख दिया गया है, इक्कीसवां लिखा गया है ये आंसर, सॉरी इकतीसवां बोल रहा हूँ मैं, यहाँ पे बी होगा आंसर। ठीक है, इकतीसवां है। ठीक है, याद रखिए जहाँ पे 545 कर दिया गया था, 525 से बढ़ाकर 545 कर दिया गया था। दोस्तों लोकसभा का अधिकतम सदस्य का संख्या कितना है? तो वो पाँच सौ बावन है। ठीक है, इसको लिख लीजिएगा। लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों की संख्या कितना होता है? पाँच सौ तैंतालीस है अभी। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, सवाल नंबर छत्तीस, किस प्रधानमंत्री के विरोध में सर्वप्रथम अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था?
Jawaharlal Nehru, A is the correct answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों, अविश्वास प्रस्ताव जो है जेबी कृपलानी के द्वारा लाया गया था, ठीक है। द्वारा पूछ ले तो जेबी कृपलानी बोलिएगा, ठीक है। किसके द्वारा लाया गया था? तो जेबी कृपलानी के द्वारा लाया गया था। और यह अविश्वास प्रस्ताव जो है 22 अगस्त उन्नीस को लोकसभा में बहस में भी रखा गया था, जो कि पारित ना हो सका था। लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी के समय भी एकमात्र भारत के प्रधानमंत्री है जो कि एक मत में लोकसभा में विश्वास मत खो चुके थे। तो आंसर कर लीजिएगा, वैसे जवाहरलाल नेहरू के प्रस्ताव लाया गया था उनके समय। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे सैंतीस पे। अगले साल किस राज्य ने कृषि बजट पेश करने की घोषणा की है? तो आंसर करेंगे डी, राजस्थान ने दोस्तों। कृषि बजट पेश किया जाएगा राजस्थान सरकार के द्वारा। अशोक गहलोत जो है यहाँ के क्या है? तो मुख्यमंत्री हैं। कलराज मिश्र जो है यहाँ के गवर्नर हैं। सवाल नंबर अड़तीस, H five N two bird flu है ये, ये इंसानों के संक्रमित होने का विश्वास जो है होने का विश्व का पहला मामला किस देश में आया है? तो करेंट का क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। ये आपको बता दें कि C is the correct answer. सबसे पहले रूस में आया था। और बर्ड फ्लू जो रोग आया था ना, बर्ड फ्लू सबसे पहले 1918 में आया था, ठीक है, 1918 में आया था उस पर, ठीक है। और इस रोग का मुख्य कारण क्या था? विषाणु था, जिसका सूत्र क्या था? एच फाइव एन वन। अब ये एच फाइव एन एट आ चुका है, ठीक है। तो ये अभी रूस में पाया गया है इसके संबंधित, ठीक है। जो भी इसके लक्षण क्या है, तो इसका लक्षण जो है सार सार्स सीवियर जो है ना, जिससे कि मिलता जुलता इसका है लक्षण, जैसे कि आपको बीमार होते हैं, बुखार होता है, सर्दी होती है, इस तरह से है। Swine flu H one N one विषाणु के कारण होता है, ये आपको पता है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों उनतालीस पे। वायरस वायसराय है, वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में शामिल किए जाने वाले प्रथम भारतीय निम्नलिखित में से कौन है? वायसराय, वायसराय है, ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा, ये एपी सिन्हा है। कौन है भाई? जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, एसपी सिन्हा है, सच्चिदानंद सिन्हा है। C is the correct answer एक तो, ठीक है। एसपी सिन्हा वायसराय की कार्यकारी परिषद की नियुक्ति होने वाले प्रथम भारतीय सदस्य थे। और, और 1909 में, 1909 में अधिनियम में पहली बार प्रावधान भी किया गया था। और दोस्तों वायसराय की कार्यकारिणी परिषद भारतीय परिषद से भी जानी जाती है। और आपको बता दें कि एसपी सिन्हा को यहाँ पे सर्वप्रथम विधि समय में नियुक्त कर लिया गया था। 1833 चार्टर एक्ट भी लाया गया और सर्वप्रथम 1834 में लॉर्ड मैकले ने अध्यक्षता भी इसकी की थी।
ठीक है, तो यहाँ भी ध्यान रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। ठीक है, और देखिए एक क्वेश्चन और पूछेगा एग्जाम में कि एसपी सिन्हा जो है, सच्चिदानंद सिन्हा, ये गलत उत्तर है, एसपी सिन्हा अलग हैं, ये सच्चिदानंद अलग है। यहाँ पे आंसर ई कर लीजिएगा, इनमें से कोई नहीं है, एसपी सिन्हा आंसर होगा। ठीक है, एसपी सिन्हा को हम लोग सच्चिदानंद सिन्हा नहीं कहते हैं, ये डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा अलग हैं। ठीक है, आंसर एसपी सिन्हा कर लीजिएगा, सिन्हा है ना, सिन्हा है ये। सवाल नंबर चलते हैं, ई कर लीजिएगा आंसर वहाँ पे, इनमें से कोई नहीं। कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस में संबंधित निम्न में से कौन सा तथ्य सही नहीं है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, आंसर ए हो जाएगा। इस मिशन में ब्रिटिश मंत्रिमंडल में कुल पाँच सदस्य थे, गलत बात है, यहाँ पे कुल तीन ही सदस्य थे। ठीक है, Lord Pethick Lawrence, Sir Stafford Cripps और ए वी अलेक्जेंडर। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों इकतालीस पे। राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र का जीवन श्वास है, ये कहा था, किसने कहा था? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है एग्जाम में आपके। बिल्कुल आंसर छोड़ना नहीं है, हर सवाल का जवाब देकर जाना है इधर से। राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र का जीवन श्वास है, ये कहा था, किसने कहा था भाई? बिल्कुल ध्यान रखिएगा दोस्तों, A is the right answer, Arvind Ghosh ने कहा था। ठीक है, याद रखिएगा, क्वेश्चन आएगा ही आएगा एग्जाम में यहाँ से। अगले सवाल पे चलते हैं। अंतरिक्ष में पहला सैन्य अभ्यास किसके लिए शुरू किया गया है? किस, किस लिए शुरू किया गया है? तो अंतरिक्ष में पहला सैन्य अभ्यास किस लिए शुरू किया है? क्वेश्चन समझे नहीं, किसने शुरू किया होगा यहाँ पर, है ना, किसके, किसने शुरू किया है? तो फ्रांस ने किया है। D is the right answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों तैंतालीस पे। ऑरेंज ऑकलिफ किसकी प्रजाति है? बिल्कुल ध्यान रखेंगे दोस्तों यहाँ पे it's a B, तितली की प्रजाति है। B is the correct answer. सवाल नंबर फोर्टी फोर, छपाई मशीन के आविष्कार का श्रेय श्री श्रेय जो है ये गुटेनबर्ग को जाता है, ये किस देश का था? छपाई छपाई मशीन जो है दोस्तों ये गुटेनबर्ग ने किया है, जो कि जर्मनी का निवासी था। आंसर यहाँ पे हम डी कर लेंगे। और दोस्तों चौदह सौ उनचालीस में प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार भी किया गया था। सवाल नंबर चलते हैं पैंतालीस पे। भारत की पहली भूतापीय विद्युत परियोजना का स्थापना किया जाएगा। जी हाँ, पुगा गांव में, पुगा गांव में किया जाएगा। ये इज़ द राइट आंसर. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों छियालीस पे। अंग्रेजों के विरुद्ध बंगाल क्षेत्र में चुआर जनजाति विद्रोह के नेता निम्नलिखित में से कौन थे? चुआर जनजाति विद्रोह अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध में बंगाल क्षेत्र में विद्रोह किए थे। ठीक है, और दोस्तों ये यहाँ पे आंसर तो है ही नहीं, ध्यान रखिएगा, यहाँ पे आंसर नहीं कीजिएगा। चुआर जो थे, चुआर ने, चुआरों ने अंग्रेजी सत्ता का विरोध किया था और इस विद्रोह में अंग्रेजों के द्वारा सैन्य बल को भी दबा दिया गया था। जी हाँ दोस्तों, विद्रोह के नेतृत्वकर्ता रघुनाथ महतो थे, तो नाम है ही नहीं यहाँ पे, तो आंसर ई कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे सैंतालीस पे।
हम महारानी और सिर्फ महारानी की रैयत होना चाहते हैं, यह नारा, स्लोगन, कथन जो भी कह लीजिए किस आंदोलन से संबंधित है? बिल्कुल, यह नारा, स्लोगन या कथन कह लीजिए तो ये पावन आंदोलन से संबंधित है। B is the correct answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों, यह भारत का प्रथम किसान सभा संगठन भी हुआ करता था, पावन आंदोलन। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों अट्ठा अड़तालीस पे। सर्वप्रथम किस एक्ट के तहत भारत की शिक्षा प्रसार के लिए एक लाख रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया है? बिल्कुल, अठारह सौ अठारह सौ तेरह चार्टर एक्ट। ध्यान रखिएगा, आंसर ए कर लीजिएगा, इज द राइट आंसर. ये ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार व्यापार को भी सीमित करता है। ये ईसाई धर्म को भी भारत में धर्म प्रचार करने की अनुमति देता है। ये दोस्तों दास व्यापार के प्रतिबंध लगा दिया गया है इस पे। और 1833 के तहत अगर देखा जाए तो दास व्यापार को प्रतिबंध लगाया गया है और गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद में भी विधि सदस्य को प्रावधान दिया गया है। सवाल नंबर आंसर ए कर लीजिएगा। सवाल नंबर उनचास, भारत का पहला समाचार पत्र निकालने का श्रेय निम्नलिखित में से किसके नाम से है? एग्जैक्टली याद रखेंगे दोस्तों यहाँ पर, जी हाँ, James Augustus Hicky. A is the correct answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे 1780 ईस्वी, ये ध्यान रखना होगा। 1780 ईस्वी में जेम्स ऑगस्टस हिक्की के द्वारा भारत का पहला समाचार पत्र द बंगाल गैजेट अथवा कलकत्ता जनरल एडवाइजर प्रस्तुत किया गया था दोस्तों, प्रकाशित किया गया था। आंसर ये कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं 50 की तरफ। आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर 50 का। आंसर देखिए आपको ऑप्शन दिख रहा होगा। राजा राम मोहन राय से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? बिल्कुल यहाँ पे आंसर कर लेंगे मित्रों, B is the correct answer. Raja Ram Mohan Roy हृदय पूर्व से पश्चिम के उत्तम तत्वों के समन्वय में लगा था। राजा राम मोहन राय संबंध जो है यह कथन सही है कि उनका हृदय जो है वो पूरब से पश्चिम के उत्तम तत्वों के समन्वय में लगा था। और हृदय यानी कि उनका जो मन है, दिमाग है, दिल है। राजा राम मोहन राय का जन्म 1772 ईस्वी में हुआ था मित्रों, बंगाल के हुगली जिला से वो संबंधित हैं। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं इक्यावन पे। कुलभूषण का नाम दर्ज किया जाए कीजिए, पुस्तक के लेखक कौन है? बिल्कुल आंसर कर लेंगे D is the right answer, Alka Saraogi is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं बावन पे। जो अंग्रेजी या विश्वास करता है, अंग्रेजी या विश्वास करता है वह पुराने काल की तरफ भारत पर राज कर सकता है। ठीक है, और जो भारतीय समझता है कि हमारे देश का भाग ब्रिटिश साम्राज्य से बाहर है, वह दोनों ही आधुनिक परिस्थिति में नहीं समझते हैं। यह कथन किसका था?
तो Gopal Krishna Gokhale is the correct answer, ठीक है, C is the right answer. इनका कहना था कि जो अंग्रेज यह विश्वास करता है कि पुराने काल की तरह भारत पर राज्य कर सकता है और जो भारतीय यह समझता है कि हमारे देश का भाग्य ब्रिटिश साम्राज्य से बाहर है, तो वे दोनों ही आधुनिक परिस्थिति को नहीं समझते हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों तिरपन पे। लाला लाजपत राय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता चुने गए थे, अध्यक्ष चुने गए थे? बिल्कुल सन 1920 में, याद रखिएगा दोस्तों, यह विशेष अधिवेशन Kolkata is the right answer, C is the correct answer. 1920 में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन नागपुर में आयोजित किया गया था, ठीक है, ये नोट कर लीजिएगा दोस्तों। सवाल नंबर चलते हैं चौवन पे। दक्षिण अफ्रीका के गांधी जी द्वारा स्थापित आश्रम का नाम निम्नलिखित में से क्या था? बिल्कुल दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी के द्वारा स्थापित आश्रम का नाम था दोस्तों Tolstoy Farm. D is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों पचपन पे। वर्तमान बिहार में क्षेत्र में स्वतंत्रता पूर्व भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कितने बार अधिवेशन हुए थे? बिहार में देखिए, वर्तमान बिहार के क्षेत्र में स्वतंत्रता पूर्व भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दो बार अधिवेशन हो चुके हैं, ठीक है, आंसर यहाँ पे बी कर लीजिएगा, ठीक है। स्वतंत्रता के पूर्व भारत बिहार में तीन कांग्रेस अधिवेशन हुए थे, लेकिन स्वतंत्र भारत में दो, ठीक है। 1940 की बात की जाए तो रामगढ़ और 1912 में कांग्रेस पटना और 1922 में दोस्तों कांग्रेस का अधिवेशन गया में हुआ था। ये तीन था आज़ादी से पहले, ठीक है, याद रखिएगा। तो वर्तमान बिहार की बात हुई है तो क्षेत्र में स्वतंत्र पूर्व बिहार जो है भारतीय कांग्रेस जो है राष्ट्रीय कांग्रेस का कितने बार अधिवेशन हुआ है, तो ये दो ही बार हुआ है, ठीक है। जो वर्तमान बिहार है वो तो झारखंड से बढ़ चुका है ना, तो अभी जो हमारा क्षेत्र है गया और पटना ही बचा है, तो गया और पटना, ठीक है, गया और पटना ये दो बार यहाँ पे हुआ है, एक बार यहाँ एक बार यहाँ, और एक रामगढ़ में हुआ था जो कि अब झारखंड का क्षेत्र है। तो वर्तमान में पूछा तो ये तो अलग हो गया, वैसे तीन बार ही हुआ है टोटल, इसमें दो बार अभी बिहार में है वो लोग, पटना और गया। सवाल नंबर छप्पन, परिक्रमण काल के घटते क्रम में क्रम के आधार पर सौरमंडल के ग्रहों के लिए सही विकल्प चुने। देखिए परिक्रमण काल के घटते क्रम पूछा गया है, तो ये उसके अनुसार अगर हम देखें तो सौरमंडल के ग्रहों का विस्तार जो है वरुण, अरुण, शनि और बृहस्पति है, ठीक है। तो आंसर कर लीजिएगा ए, वरुण, अरुण और शनि है, ये आपका परिक्रमण काल है, रिवोल्यूशन पीरियड कहते हैं इसको। वरुण का है दोस्तों लगभग एक सौ पैंसठ वर्ष, एक सौ पैंसठ वर्ष। फिर उसके बाद अरुण का है चौरासी वर्ष, और दोस्तों शनि का है उनतीस वर्ष, और दोस्तों बृहस्पति का है बारह वर्ष। ये रिवोल्यूशन पीरियड है, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बन सकता है। मंगल का पूछ ले तो छः सौ सतासी दिन है, और पृथ्वी को तो आपको पता है कि तीन सौ पैंसठ दिन होता है, एक और पाँच घंटा अड़तालीस मिनट छियालीस सेकेंड, ये कंप्लीट लिख लीजिएगा, ठीक है। और शुक्र का तो दो सौ पच्चीस दिन, और बुध का तो अट्ठासी दिन, ये आपका दिन में है, ठीक है, इनका परिक्रमण करने का काल है ये। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे संतावन पे। विश्व का सर्वाधिक ठंडा स्थान वर्खोयाशांक किस देश में है? वर्खोयाशांक जो है साइबेरिया रूस में है, ठीक है, याद रखिएगा, आंसर सी कर लीजिएगा, साइबेरिया रूस में है। यहाँ पे तापमान जो है दोस्तों अड़सठ डिग्री, माइनस अड़सठ डिग्री सेल्सियस तक रिकॉर्ड किया गया है। साइबेरिया क्षेत्र में अयुंकोन शहर है जहाँ पर माइनस इकहत्तर डिग्री सेल्सियस तापमान भी दर्ज किया जा चुका है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों अंठावन पे। कथन एक है और उसके कारण है। महात्मा गांधी के द्वारा 1922 में असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया गया था। इसका कारण है कि यह स्थगन जो है सी आर दास और मोतीलाल नेहरू द्वारा के विरोध में किया गया। तो यहाँ पे दोस्तों ए जो है कथन आपका, आर दोनों ही कथन, ए और आर दोनों ही कथन सही है, और आर जो है दोस्तों जो आपका कारण है वो ए की जो है कथन की जो है व्याख्या सही नहीं करता है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा B is the correct answer. Note कर लेंगे मित्रों, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, B is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं उनसठ पे। खबरों में रहा चापर वायरस, चापर वायरस के बारे में कौन सा कथन गलत है? ठीक है, अभी तो भैया कोरोना ही सबसे ज़्यादा प्रख्यात है। ये चापर वायरस क्या था, तो ये ध्यान रखिएगा, यह दक्षिणी अमेरिका के रूप में, दक्षिणी अफ्रीका में पेरू में पाया जा पाया जाता है, ठीक है, Chapar virus. D is the correct answer, note कर लेंगे यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं साठ पे। पूना में प्लेग समिति के कमिश्नर रैंड नामक अधिकारी की हत्या कब और किसके द्वारा की गई? 22 जून अठारह सौ संतानवे, याद रखिएगा, चाफेकर बंधुओं के द्वारा किया गया था। A is the correct answer, note कर लीजिएगा दोस्तों, A is the correct answer, note कर लेंगे यहाँ से। सवाल नंबर 61 दोस्तों आंसर करेंगे यहाँ से, क्वेश्चन भी सारे इंपॉर्टेंट है, और एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों ग्रुप में भी, ताकि वो लोग भी यहाँ पे इसको अटेंड कर सकें। लगातार ये रोज़ सुबह आठ बजे आपको मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं, तो यहाँ से आपके लिए ज़रूरी था ये। दोस्तों यहाँ पे आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन का आंसर करेंगे मित्रों। बिल्कुल, ये देखिएगा क्वेश्चन है कि जिला न्यायाधीश को कौन नियुक्त करता है, तो आंसर कर लीजिएगा बी, राज्य का राज्यपाल कर सकता है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे दोस्तों, ठीक है। और राज्य का जो राज्यपाल होता है वो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को सलाह के देता है और जिला और सत्र न्यायाधीश का जिला नियुक्त भी करता है। तो राज्यपाल राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सलाह से जिला और सत्र न्यायाधीश की नियुक्ति करता है। यह हमारे भाग छः में और आर्टिकल 233 से लेकर 237 तक में वर्णित है। ठीक, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों बासठ पे। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधित विवाद क्या कहलाता है, कहाँ लाया जाता है? राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधित विवाद उच्चतम न्यायालय में लाया जा सकता है। देखिए, देखो अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो जो भी यहाँ पे पॉलिटी से संबंधित क्वेश्चन है उसका मैंने कुछ नोट्स जो है आप लोगों को एप्लीकेशन पे एक फोल्डर है बिहार एसआई, बिहार एसआई करके यूट्यूब करके, ठीक है, बिहार एसआई यूट्यूब, यूट्यूब उसमें डाल रखा है। तो उन नोट्स को थोड़ा थोड़ा पढ़ लीजिएगा, थ्योरेटिकल है, पढ़िएगा एक बार समझ में आ जाएगा सारी कहानी। सवाल नंबर चलते हैं, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधित विवाद का कहाँ लाया जा सकता है? तो भाई ये क्वेश्चन बता चुका हूँ आप लोगों को, उच्चतम न्यायालय तक ही लाया जा सकता है, ये या सुप्रीम कोर्ट। सवाल नंबर सिक्सटी थ्री, अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के विरुद्ध जिहाद का प्रचार किसने दिया था? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के विरुद्ध जिहाद का प्रचार मौलवी अहमद उल्लाह ने दिया था। ठीक है, आंसर क्या कर लेंगे, B is the correct answer. अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मोहम्मद मौलवी अहमद उल्लाह ने फैज़ाबाद का नेतृत्व किया था। ये क्वेश्चन पूछ सकता है, है ना, ये नोट कर लीजिएगा, फैज़ाबाद का नेतृत्व किया था इन्होंने। सवाल नंबर चौंसठ पे चलते हैं, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के अधिवार्षिकता आयु क्या है? आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के अधिवार्षिकता आयु है पैंसठ वर्ष। तो आंसर यहाँ पे हम ई कर लेंगे, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? क्वेश्चन देखिए पूछा गया है एग्जाम में। ठीक है, आंसर करिए जल्दी से, बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a C is the right answer. 1916 में C is the correct answer. Patna उच्च न्यायालय की स्थापना 3 फरवरी 1916 में किया गया था। सवाल नंबर सिक्सटी सिक्स, भारतीय संविधान के अधीन विधान की अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित होती हैं? बिल्कुल दोस्तों याद रखिएगा, भारतीय संविधान की अधीन जो है विधान की अवशिष्ट शक्तियां संसद में निहित होती हैं। C is the right answer. ठीक है, चलिए सवाल नंबर चलते हैं 67 पे, अखिल भारतीय सेवाओं के लिए नियुक्तियां कौन करता है? बिल्कुल आंसर करिएगा, राष्ट्रपति करता है। अखिल भारतीय सेवाओं की नियुक्तियां राष्ट्रपति करता है। इसके बारे में आपको बता चुका हूं, इसमें आईएएस, आईपीएस और आईएफएस जो है लोग सेलेक्ट होते हैं ये तीन सेवाएं के लिए। सवाल नंबर चलते हैं 68 पे, नई शिक्षा नीति 2020 की किस समिति की सिफारिश पर लाया गया है?
बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे it's C is the right answer. K Kasturirangan समिति is the right answer. नई शिक्षा नीति 2020 में मानव संसाधन और विकास मंत्रालय के नाम से शिक्षा मंत्रालय भी अब कर दिया गया है। सवाल नंबर चलते हैं 69 पे, भारतीय संविधान में संविधान संशोधन की प्रक्रिया कहाँ से लिया गया है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, भारतीय संविधान में संविधान संशोधन की प्रक्रिया जो है इसमें से किसी में से नहीं लिया गया है। ठीक है, ये जो है प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। ठीक है, तो आंसर हमारा ई हो जाएगा, इज द राइट आंसर. सवाल नंबर 70, निम्नलिखित में से कौन मतदाता आयु घटाने से संबंधित संविधान संशोधन है? सभी आंसर आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में आने चाहिए, एक एक छात्र का, जितने लोग देख रहे हैं वीडियो, मैं चाहता हूं कि आप लोग सभी आंसर करके अपना स्कोर बताएंगे लास्ट में। सवाल नंबर चलते हैं 70 पे, आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पर इकसठवां संविधान संशोधन जिसमें कि आयु घटाया गया था। ठीक है, भारत में लगभग उन्यासी करोड़ मतदाता हैं। बयालीसवें संविधान संशोधन में 1976 में किया गया था, ये ध्यान रखिएगा। और दोस्तों इकसठवां संविधान संशोधन किया गया था 1989 में। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 71 पे, भारतीय संविधान में दी गई अनुसूचियों में से कौन सी सूची राज्यों के नामों की सूची तथा राज्य के क्षेत्रों का ब्यौरा देती है? आंसर कर लीजिएगा सी, पहली सूची is the right answer. C is the correct answer, C is the correct answer. भारतीय संविधान की प्रारंभ में अनुसूचियां 8 हैं। ठीक है, ये नोट कर लीजिएगा अभी। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 72 पे, भारत में सुधारात्मकता याचिका उच्चतम न्यायालय में निम्न अनुच्छेद के अंतर्गत दाखिल की जा सकती है। बिल्कुल 142, B is the correct answer. सुधारात्मकता याचिका की अवधारणा संविधान के 142 के इस विश्लेषण में निकली है और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 142 के तहत दोस्तों उच्चतम न्यायालय के डिक्रियों और आदेशों का प्रवर्तन भी प्रकटीकरण यानी कि इसके बारे में बताता है, आर्टिकल 142। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 73 पे, भारतीय संविधान के अनुसार 44वें संशोधन के मौलिक अधिकारों की श्रेणी से निम्नलिखित में से किस अधिकार को हटाया दिया जा गया है? तो बिल्कुल यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, C is the correct answer. Note कर लीजिएगा, संपत्ति का अधिकार यहाँ से दोस्तों भारतीय संविधान के 44वें संशोधन से मौलिक अधिकारों की श्रेणी से संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया है। 1978 में ये कारनामा किया गया, 44वां संशोधन था। आर्टिकल 19 के तहत छठी स्वतंत्रता के अधिकार को समाप्त किया गया।
सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे चौहत्तर पे, पंचायत के सरपंच के चुनाव कैसे होते हैं? अभी बिहार में होने वाले हैं, है ना, मुखिया सरपंच का चुनाव। तो आंसर करिएगा जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से ये किया जाता है। D is the right answer. Sarpanch ग्राम का पंचायत का प्रमुख होता है। सरपंच भारत में स्थानीय स्वशासन के लिए गांव स्तर पर विधिक एक संस्था है जो कि ग्राम पंचायत का प्रधान होता है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे पचहत्तर पे, किन राज्यों में एक स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था कायम है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे त्रिपुरा, केरल और जम्मू कश्मीर में एक स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था कायम है। C is the correct answer. ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है एग्जाम में, इसको ध्यान में रखिएगा। और जबकि केरल, जम्मू, त्रिपुरा और मणिपुर, सिक्किम, मेघालय, नागालैंड, ये मिजोरम, ये एक स्तरीय पंचवर्ती पंचायती राज की व्यवस्था में भी आते हैं। ठीक है, दो स्तरीय में असम, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और उड़ीसा और हरियाणा है। लिख लीजिएगा, ये जरूर लिखिएगा आप लोग। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों छिहत्तर पे, भारत में किस संसदीय समिति की सामान्यतः अध्यक्षता जो है ये विपक्ष के प्रमुख सदस्य के द्वारा की जाती है? तो बिल्कुल आंसर करिएगा दोस्तों, भारत में लोक लेखा समिति सामान्यतः अध्यक्षता विपक्ष के प्रमुख के सदस्य के द्वारा की जाती है। आंसर बी हो जाएगा, इज द राइट आंसर. सवाल नंबर चलते हैं अठ सतहत्तर पे दोस्तों, कोलकट्टम और छोलिया नृत्य शैली जो दो राज्यों से संबंधित है। बिल्कुल कोलट्टम जो है और छोलिया नृत्य शैली जो है आंध्र प्रदेश और उत्तराखंड से संबंधित है। ये आंध्र प्रदेश और उत्तराखंड की दो नृत्य शैलियां हैं। सवाल नंबर अठहत्तर, इनमें से कौन सा बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? तो आप लोगों ने नाम सुना होगा मारमा गोवा का, तो C is the correct answer, जो कि भारत के पश्चिमी तट पर है। मारमा गोवा बंदरगाह गोवा के अरब सागर के तट को ही कहते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं सेवेंटी नाइन पे, इनमें से उष्णकटिबंधीय हरित वन का कौन सा क्षेत्र है? D is the right answer, पश्चिमी घाट का ये क्षेत्र है दोस्तों, याद रखेंगे। और ये पश्चिमी घाट में पाया जाता है। पश्चिमी घाट में कुल लंबाई दोस्तों 1600 किलोमीटर की है, ये ध्यान रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 80 पे, भारत को किशनगंगा परियोजना का निर्माण करने की अनुमति किसने मिली है? तो आंसर सी कर लीजिएगा, इट्स अ वर्ल्ड बैंक. जी हाँ, वर्ल्ड बैंक से मिली है। सवाल नंबर चलते हैं इक्यासी पे, भारत में निम्नलिखित किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो ये भी क्वेश्चन बता चुका हूँ आप लोगों को, आंसर कीजिएगा यहाँ पर दोस्तों।
देखिए जितना क्वेश्चन यहाँ पे आप लोग कीजिएगा उतना ही ज़्यादा वहाँ पे आंसर सही कीजिएगा, और इस जहाँ भी गलती हो रहा है उसको सुधारने की ज़रूरत है, ना कि उस पर बहस करने की ज़रूरत है। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा सुधार कीजिए इसको, बहस सिर्फ ग्रुप डिस्कशन में कर सकते हैं आप लोग, ध्यान रखिएगा। चलिए यहाँ से आंसर करिएगा, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो भाई जरूर से याद रखिएगा, आंसर डी कर लीजिएगा, राज्य के नीति निर्देशक तत्व के द्वारा। D is the correct answer. नीति निर्देशक तत्व इसका उल्लेख जो है दोस्तों अनुच्छेद 36 से 51 के बीच में किया गया है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों बिरासी पे, भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में शामिल होते हैं। बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, जी हाँ, आंसर कर लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे आर्टिकल चौवन के तहत आधार पर राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में लोकसभा, राज्यसभा और राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के विधानसभा का निर्वाचित सदस्य शामिल होता है। तो यहाँ पे एक से ज़्यादा उत्तर हो गया भाई, तो आंसर ई कर लीजिएगा, E is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों तिरासी पे, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य की भाषा या भाषाएं अपनाने की प्रक्रिया है? बिल्कुल आंसर करिए दोस्तों यहाँ पे जल्दी से आंसर करिएगा दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 83 का कि आर्टिकल जो है हमारा 345 क्या कहता है भाई? C is the correct answer. राज्य की प्रादेशिक भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया है। मूल संविधान हमारी आठवीं अनुसूची में चौदह भाषा थी, जो कि अभी वर्तमान में बाईस भाषा हो चुकी है। सवाल नंबर चलते हैं एटी फोर पे, काम पाने का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? आंसर कर लीजिएगा दोस्तों बी। दोस्तों आंसर क्या कर लेंगे, B is the right answer, article 41 के तहत। और देखिए जो भी छात्र हमारे चैनल पे नए हैं उनसे मैं बताना चाहूँगा कि एप्लीकेशन हमारा डाउनलोड कीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। डाउनलोड करने के बाद आप वहां से बिहार एसआई का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं, ठीक है, जो कि मात्र आपका दो सौ निन्यानवे रुपये में यहाँ से दिया जा रहा है। उसमें आपको लगभग तीस set practice के मिलेंगे और ट्वेंटी फोर सेट आपको पहले से अपलोडेड मिलेंगे, जो कि यहाँ से दिया जा रहा है। दोस्तों इन सब का पीडीएफ पढ़िए और साथ में क्यूज़ भी आप कर सकते हैं इस टू नाइन्टी नाइन के कोर्स में। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पर फोर्टी फाइव पे, एटी फाइव पे, उपराष्ट्रपति को उसके पद से किस प्रकार हटाया जा सकता है? और जितने भी यहाँ पे ये BPSC CDPO का दिया जा रहा है आपको जो है set practice, इसका पीडीएफ भी आप लोगों को मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उसका आप लोग पूरे पीडीएफ एक बार में डाउनलोड करके देख सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 85 पे, उपराष्ट्रपति को उसके पद से किस प्रकार हटाया जा सकता है?
बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों। आंसर यहाँ पे 85 का क्या कर लेंगे, सी, आर्टिकल 67 के आधार पर, ठीक है, याद रखिएगा। और राज्यसभा के बहुमत के पास संकल्प प्रस्ताव के आधार पर लोकसभा ने बहुमत के पास किया तो फिर उन्हें उस समय पूर्व पद से हटाया जा सकता है। तो सी आंसर कर लीजिएगा, इज द राइट आंसर. सवाल नंबर चलते हैं 86 पे। यदि पृथ्वी अपना गुरुत्व खो देती है तब एक पिंड के लिए, बिल्कुल आंसर करेंगे, यदि पृथ्वी अपना गुरुत्व खो देती है तब एक पिंड के लिए भार शून्य हो जाता है जबकि द्रव्यमान शून्य नहीं होगा। आंसर हमारा डी हो जाएगा दोस्तों, याद रखेंगे। गुरुत्वीय त्वरण अगर बात करें दोस्तों, परिवर्तन से भार परिवर्तित होता है और गुरुत्वीय त्वरण की परिवर्तन कैसे होती है, तो विषुवत रेखा पर जी का मान कम होने लगता है और भार भी कम होने लगता है, फिर ध्यान रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 87 पे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? बिल्कुल, सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश से संविधान में मूल कर्तव्य को जोड़ा गया था, ये आपका कथन यहाँ पे सही है। और बयालीसवां संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था, मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था। तो भाई यहाँ पे स्वर्ण सिंह समिति आठ मूल कर्तव्यों को जोड़ने का सुझाव, और आपको फिर दोस्तों ध्यान रखिएगा यहाँ पे आंसर क्या कर लेंगे, बिल्कुल छियासीवां संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में ग्यारह और मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया, तो ये भी कथन सत्य है इधर। तो एक से ज़्यादा उत्तर हो गया तो ई उत्तर कर सकते हैं आप लोग। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 88 पे। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत न्यायालय द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच करना प्रतिबंधित किया गया है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 88 का। बिल्कुल जी हाँ दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा, इट्स आर्टिकल 109, ठीक है। आर्टिकल धन विधेयक की अगर हम, अच्छा यहाँ पे देखिए क्वेश्चन 88 है ना, तो आर्टिकल 122 करेंगे हम लोग यहाँ पर answer, B is the correct answer, जहाँ पर न्यायालयों के द्वारा संसद की कार्यवाही की जांच हस्तक्षेप करने की प्रतिबंधित किया गया था। संसद के किसी भी कार्यवाही की विधा, विधि मान्यता जो है ये प्रक्रिया किसी भी अभिकथित अनियमितता के आधार पर ये न्यायालय को प्रसंगत नहीं कर सकता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन समझने का प्रयास करेंगे। 122 के अंतर्गत जो भी हमारा न्यायालय है उसके द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच में हस्तक्षेप करने की प्रतिबंधित किया गया है, 122 में ये बताया गया है। सवाल नंबर 89, धन विधेयक से संबंधित प्रक्रिया का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? तो 109 में किया गया है ये, ठीक है, याद रखिएगा। 109 में अनुसार विधेयक पर राज्यसभा के चर्चा तो हो सकती है परंतु राज्यसभा की असहमति का प्रभाव नहीं माना जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं मित्रों 90 पे। संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किसकी रिपोर्ट के आधारित पर हुआ था?
बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, it's a Gopal Swami Iyengar. Note कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे is the right answer. Sardar Patel की 1950 में मृत्यु भी हो गई थी इसके पश्चात। और दोस्तों हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित भी किया गया था हिंदी प्रस्तावक गोपाल स्वामी अयंगर के द्वारा, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा अयंगर के द्वारा। सवाल नंबर 91, निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है, नहीं बोल दिया गया है तो ध्यान रखिएगा। आंसर क्या कर लेंगे यहाँ पे, जूरा पर्वत यूरोप के मध्य भाग में एल्प्स पर्वत से उत्तर से स्थित में पर्वतमाला है। तो यहाँ पे क्या दिया गया भाई, जूरा पर्वत इराक में दे दिया गया, स्विट्जरलैंड में, तो ये कहीं मैच ही नहीं है इधर का, तो ये गलत हो जाएगा कथन यहाँ पे, ठीक है। जूरा पर्वत जो है ये मध्य भाग में एल्प्स पर्वत से उत्तर में स्थित है और एक पर्वतमाला है। और दोस्तों यह पर्वत जो है फ्रांस और स्विट्जरलैंड की सीमा पर तो स्थित है, ठीक है, किसके, तो फ्रांस और स्विट्जरलैंड, तो इराक दे दिया गया इधर, तो गलत हो जाएगा, यहाँ पे आंसर बी हो जाएगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आंसर फ्रांस कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों बानवे पे, द्रव्य को गर्म करने पर उसका अपवर्तनांक सामान्यतः घटेगा, बढ़ेगा, कोई परिवर्तित नहीं रहेगा। तो द्रव्य को गर्म करने पर उसका अपवर्तनांक सामान्यतः घटता है, आंसर ए कर लीजिएगा। आप लोग प्रकाश का अपवर्तनांक जब निकालिएगा तो निर्वात में प्रकाश का वेग और बटे में माध्यम में प्रकाश का वेग ये निकलता है, ठीक है। अपवर्तनांक जो होता है दोस्तों एक बटे तरंग दैर्ध्य यानी कि वन बटपन लैम्डा होता है, याद होगा आपको, पढ़े होंगे ट्वेल्थ में। सवाल नंबर 93, निम्नलिखित में से कौन सी नदियां भारतीय उपमहाद्वीप की पश्चिम की प्रवाहित होती हैं? तो ताप्ती है, साबरमती है, पेरियार है, शरावती है, ये चारों नदियां पश्चिम की ओर प्रवाहित होती है। तो आंसर हमारा ई कर लीजिएगा दोस्तों। ये नदियां जो हैं एस्चुरी का निर्माण भी करती हैं। डेल्टा ना बनने के कारण प्रमुख कारण है एस्चुरी का बनना, यहाँ पर नदियों का कठोर चट्टान के साथ मध्य में होकर बहना, ये कारण है यहाँ पे डेल्टा ना बनना। सवाल नंबर चलते हैं चौरानवे पे, निम्न में से कौन सी एक ठंडी जलधारा है? तो इससे भी रिलेटेड मैंने वीडियो आपको दिया हुआ है जलधाराओं से रिलेटेड, है ना, उसको यूट्यूब पे देख लीजिएगा। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो आप लोगों को दिए हैं भाई, आपको 160 वीडियो देखना पड़ेगा बिहार एसआई के लिए, फिर 35 वीडियो और फिर अब 30 वीडियो जो दिया जा रहा है। तो ये सारे वीडियो अगर देख लिया आप तो आपको कोई बुक खरीदने का ज़रूरत पड़ेगा ही नहीं, ठीक है। आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे, निम्न में से कौन सी ठंडी जलधारा है? तो सी उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों, क्यूराइल की जलधारा जो है ये ठंडी जलधारा है, ठीक है, यहाँ ध्यान ध्यान रखिएगा। और ये दोस्तों प्रशांत महासागर में, क्वेश्चन पूछेगा ना कि कहाँ पर है, तो प्रशांत महासागर में है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों पंचानवे पे, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो नहीं है भाई, तो यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा डी, गौरीकुंडा हिमालय जो है ये विवर्तनिक में कर दिया गया है। ये दोस्तों गौरीकुंडा झील जो उत्तराखंड में अवस्थित है और गौरीकुंड झील जो है लगभग उन्नीस सौ इकसठ मीटर की ऊंचाई पर है। गौरीकुंडा केदारनाथ में वासुकी ताल में स्थित है दोस्तों, मंदाकिनी से जाकर मिलती है जाके। सवाल नंबर चलते हैं छप्पन छियालीस पे, छियानवे पे, भारत में आपदा प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है?
आंसर कर दीजिएगा ए, नई दिल्ली में स्थित है भाई। इसकी स्थापना 2006 में की गई थी और इसका अधिनियम जो है 2005 में लाया गया था, पाँच के आधार पे है, ठीक है। उन्नीस सौ पंचानवे में राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन केंद्र का गठन भी कर लिया गया था। सवाल नंबर चलते हैं संतानवे पे। ग्रीनविच रेखा, देखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई, ग्रीनविच रेखा कहाँ से गुजरती है? तो बहुत सारी जगह से गुजरती है भाई, Ghana, France, Algeria, Togo, Mali, Spain, Burkina Faso, England से होकर गुजरती है। तो स्पेन, फ्रांस दो तो दिया ही हुआ है यहाँ पर भाई नाम इसका, है ना। अल्जीरिया है, नाइजीरिया से नहीं गुजरती है भाई, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो एक से ज़्यादा उत्तर हो गया तो आंसर हमारा ई हो जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे अंठानवे पे, ऊंचाई के अनुसार निम्नलिखित में से सही घटता हुआ क्रम बताएं। ऊंचाई के आधार पर दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहाँ पे आंसर करिएगा, ठीक है। ऊंचाई के आधार पर C is the correct answer, Mount Everest, Godwin Austen और Kanchenjunga. C is the right answer. आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर लगभग माउंट एवरेस्ट, जो कि नेपाल में सागरमाथा को कहा जाता है दोस्तों। सवाल नंबर निन्यानवे, निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे पुराना जल शक्ति उत्पादन केंद्र है? बिल्कुल ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा। D is the right answer, Shiv Sundaram. D is the correct answer, Shiv Sundaram is the right answer. पहला जल विद्युत ऊर्जा स्टेशन कर्नाटक शिव सुंदरम है और इसकी स्थापना सन 1902 में हुआ था, जो कि कावेरी नदी पर स्थित भी है। सवाल नंबर 100, भारत में डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? और ये डालमिया नगर जो है दोस्तों हमारे शहर में है या डेहरी ऑन सोन में है। किस उद्योग के लिए जाना जाता था? अब ये बंद हो चुका है उद्योग यहाँ पे, ठीक है। ये सरकार ने यहाँ पे इसमें बहुत सारे विवाद हुए जिसके बाद इसको बंद किया गया। बिहार का डालमिया नगर जो है सीमेंट के लिए जाना जाता था। It's a B is the correct answer. Dalmia Nagar दोस्तों रोहतास जिले में एक नगर है जो कि डेहरी ऑन सोन का ही नगर है ये, ठीक है। पहले ये एक नाम से ही जाना जाता था, डालमिया नगर के नाम से ही, लेकिन डालमिया नगर सोन नदी के किनारे डेहरी में स्थित है। ये ध्यान रखेंगे, डेहरी ऑन सोन कहते हैं इस शहर को। और डालमिया नगर में शक्कर, कागज, वनस्पति तेल, रसायन और एस्बेस्टस की उद्योग काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध था, ठीक है। ये शहर नहीं था, ये मुंबई था एक समय में, अपने समय में। अगर ये फैक्ट्री चालू रहती यहाँ पे तो शायद ये जो बिहार का जो परिदृश्य है ये कुछ और ही रहता, ठीक है। ये बहुत ही विस्तृत है, इतना बड़ा है कि आप यहाँ पे खो जाएंगे घूमते घूमते। और बिहार का एक भागलपुर का भी क्षेत्र है दोस्तों जो कि तसर रेशम के लिए जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ बिहार में डालमिया नगर में मैं आपको बता दूं कि सीमेंट उद्योग के लिए मेनली जाना जाता था, प्रसिद्ध था ये। आंसर बी कर लेंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जो भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं, एक लाइक और एक शेयर तो ज़रूर बनता है आपका यहाँ पर। दूसरी चीज़ें हैं दोस्तों कि वीडियो को लाइक और शेयर करने से नहीं, आपके चैनल को सब्सक्राइब करने से होगा। सब्सक्राइब कीजिएगा तो आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा।
दूसरी चीज़ें हैं दोस्तों यहाँ पर कि आप इसका क्यूज़ भी कर सकते हैं बहुत ही जल्द। जी हाँ, BPSC के लिए आप लोगों को एक अलग से क्यूज़ बोर्ड बनाया जा रहा है, जिसके ज़रिए आप लोग इसका भी क्यूज़ दे पाएंगे, ठीक है। और रही बात जो छात्र फायरमैन की तैयारी कर रहे हैं, उनके वीडियो भी अब अपलोड होने शुरू होंगे, जैसे ही यहाँ पे बिहार एसआई का सारा पीडीएफ जो है समाप्त कर दिया जाएगा। तो दो से चार दिन और इंतज़ार कीजिए, यहाँ पे आप लोग अभी यहाँ पे सारी चीज़ जो भी छात्र एप्लीकेशन पे जुड़े हैं उनके कोर्सेज भी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगे। धन्यवाद मित्रों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। धन्यवाद।